जनादेश भारत देऊश और आपके शाथ मैं हूँ ममता से तो चलिए सुरुआत करते हैं आज की कुछ करते हैं विजनौर कोलकाता में हुई डॉक्टर की निर्मम हत्या के बाद एक तरफ जहां देश भर में डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन जारी है विजनौर में भी आज दर्जनों डॉक्टरों ने हरताल कर कोलकाता में हुई मेडिकल छात्रा की निर्मम हत्या के विरोध में मृतका को न्याय दिला जाने की मान की है आप देख रहे हैं जनादेश भारत न्यूस चैनल पर हमारे सहयोगी समवाददाता नीरज पाल की यह लेटस्ट खबर हिंदी में देखिए दरसल कोलकाता में हुई महिला डॉक्टर की हत्या के विरोध में एक तरफ जहां पूरे देश भर में कई जगा विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं तो वहीं इसी कड़ी में शनिवार को इंडियन मेडिकल असोसियेशन के बैनर तले आइमा की राष्ट्रिय कार्यकारिनी के आवाहा पत विजनौर क्लब में बैठक आयोजित की गई इसमें संपूर्ण जिले की सभी आइमा, नीमा, युनानी, आयूश, डेंटा, हुमिय अपुठी के चिकित्सकों ने भाग लिया कोलकाता में हुए निर्मल हत्याकांद के विरोध में सभी एसोसियेशन ने इकठा होकर मृतिका को न्याय दिलाये जाने की मान को लेकर कलेक्टरेट पहुचकर एक यापन प्रशासन को सौपा इस दोरान आयमा अध्यक्ष डॉक्टर योगेंद सिंग, सचिव डॉक्टर आशु आत्रेय, को अध्यक्ष डॉक्टर कपिल वह बिजनौर के जाने माने दॉक्टर दॉक्टर बीरबल सिंग, दॉक्टर सीपी सिंग, दॉक्टर दिपेंदर सिंग, दॉक्टर अनिल अगरवाल, दॉक्टर अर्विन चौदरी, दॉक्टर आशुतोष चौदरी, दॉक्टर राजीव सिंग, दॉक्टर शुन्य सुभ हमारी IME की राश्य कारेकारणी के आवहान पर जो आज हम लोग 17 तारीक को एक डॉक्टरस ने इस्टाइक रखी है जिसमें हम लोग उने OPD और जो हमारी सजरी है उनको बंद रखा है उसका सबका कारण क्या है कि 9 तारिक में आर जी कर मेडिकल कॉलेज कुलकाता वेस्ट बंगाल में एक हमारी PG की चात्रा कम पहले बलातकार होता है फिर उसका मर्डर हो जाता है और उसके जो अच्छारे हैं जो उसका मर्डर करने वाली लोग हैं वो आज तक भी उनको ना वो अरेश्ट हुए है ना उनके खिलाब कोई कारेवाई नहीं हुई है। वहाँ की सरकार क्या कर रही है, वहाँ पे हमारी गौर्णमेंट क्या कर रही है। इसके बारे में हम लोग यही मैसेज देना चाहते हैं, अपनी जो डॉक्टर्स की स्ट्राइक के माधियम से, कि हम लोग जो स्ट्राइक कर रहे हैं, यह किसी सौक में नहीं कर रहे हैं, यह मजबूरी है। और जो अभी आप लोगों ने देखा होगा, कि डॉक्टर्स पर चिकित्सक पर तफी हमले भी हो रहे हैं, उनके खुद के निर्सियों में लोग जाते हैं, और जरासी कोई बात होती है, उनके तोड़फोर करते हैं, जबकि आप लोग जानते हैं कि चिकित्सक जब भी कोई काम करता है, तो हमेशा अपने मरीज के भले में करता है, वो कभी नहीं चाहता है कि मेरे मरीज की जान जाए, लेकिन फिर भी अगर कुछ एप्रिय होता है, तो उसमें डॉक्टर्स अकेले दोसी नहीं हैं, उसकी कुछ बिमारिया भी, कुछ परस्थितियां भी ऐसी होती है तो इसी के लिए जो हमारी राष्टे कार्यकारणी ने हमें एक चार्ड पॉइंट की डिमांड प्रोग्राम दिया है जो हम अभी अपने डिमांड क्या है वो मैं आपको पताना चाहता हूं इसमें हम लोगों का यह है कि दोसियों की तत्काल गिरपतारी हो मामले में तुरत का परेवाई कर दोसियों को अधिक्तम सजा दिलाई जाए डॉक्टरों वे अन्य स्वास्ते कर्मियों को सभी प्रकार की अराजक घटनाओं से बचाने के लिए एक केंद्रिय कानून बनाया जाए सभी स्वास्ते देखभाल संस्तानों को विसेश संरक्षित चेत्र गोसित कि दिया जाए राश्टिय चिकित्सा परिशत जो हमारी नेशनल मेडिकल कॉंसिल है को देश की किसी भी इलाके में काम कर रहे है मेडिकल चात्रों और सभी आधुनिक चिकित्सा डाक्टरों की सुरक्षा से संबंदित सक्त नियमों को लागू करने का अधिकार दिया जाए ज उनके सुरक्षा को दियान में रखते हैं वो ऐसा कानून बने जिससे कि आप लोग भी जब कभी किसी चिकित्सा कराने आए तो उसको कभी कोई भे में ना रहे चिकित्सा वो आपको आगे गलत रह बना करें यही हमारी डिमांड से दन्यवाद